नमस्कर दोस्तों मैं हूँ जै और आप देख रहे हैं जैस्तनी मुई आर्यान खान के केस में आर्थर रोड जेल से अभी अभी एक बहुती बड़ी अपडेट आ रही है आप सब को बता दूँ कि आर्यान खान के साथ साथ में उसका दोस्त अर्बाज मर्चंट को भी NCB की टीम ने गिरबतार किया है और उसको जो है इस टाइम आर्थर रोड जेल में ही रखा गया है यानि के आर्यान खान के साथ साथ में अर्बाज मर्चंट को भी उसी जेल में रखा गया है अभी अभी अरबाज मर्चंट को लेकर एक बहुती बड़ी अपडेट आ रही है और यह जो अपडेट दी गई है वो अरबाज मर्चंट के पिता के द्वारा दी गई है आपको बता दूँ कि अरबाज मर्चंट के पिता जो है वो भी पेसे से वकील है उनके द्वारा अभी मीडिया से बात करते में बताया गया कि अरभाज मर्चंट को अभी कुछ देर पहले अटायक आया था जिस से कि अरभाज मर्चंट की हालत बहुत ज़ादा खराब हो गई है और ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि अरबाज मर्चंट को पिछले काफी टाइम से जेल में रखा गया है और साथ में ये अरबाज मर्चंट अपने फैमिली से भी नहीं मिल पा रहा है तो कहीं न कहीं से एक बहुत बड़ी अपडेट आ रही जिसमें कन्फरम किया गया है कि अरबाज मर्चंट की हालत जो है इस टाइम बहुत ज़्यादा खराब है देखते हैं आने वाले टाइम पेश पे क्या होता है 26 अक्टूबर को मुंबई हाई कोर्ट में इन दो के दोनों लोगों की याजका पे सुनवाई भी है अब देखते हैं इनको जमानत मिलती है या नहीं मिलती है लेकिन अभी जो अरबाज मर्चंट के पिता के जारा सीधा सीधा दावा किया जा रहा है कि उनके बेटे को अटाइक आया था जिसकी होजा से उनकी हालत बहुत ज़्यदा खराब हो चुकी है आपका क्या ओपिनियन है इस पर आप उनका ओपिनियन कमेंट बाक्स मोता है और वीडियो को ज़्यदा सेयर करें